A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं। इसको लेकर कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी तैयारियों में जुटी हुई है। अगर रीवा जिले की बात करें तो रीवा जिले की चार से पांच ऐसी विधानसभा सीटें हैं जहां से बीजेपी लगातार चुनाव जीतती आ रही है और कांग्रेस को लगातार कई चुनावों से हार का सामना करना पड़ता है। हम आपको बताते हैं कि कांग्रेस कहां और कब से नहीं जीत पाई है और वो भी विधानसभा आज बताएंगे जिनको लेकर कांग्रेस बेहतर परिणाम किए हैं और लगातार प्रयास कर रही है। तो हम शुरुआत करते हैं रीवा विधानसभा से, जहां 2003 के में कांग्रेस लगातार चुनाव हार रही है। 2003 के बाद कांग्रेस को लगातार हार का सामना करना पड़ रहा है। वहीं भारतीय जनता पार्टी से राजेंद्र शुक्ला लगातार चुनाव जीतते आ रहे हैं। जीत का अंतर काफ़ी रहता है। हालांकि 2018 के चुनाव में कांग्रेस ने भाजपा से सिमरिया विधायक अभय मिश्रा को चुनावी मैदान पर उतार दिया था। जीत का अंतर जरूर थोड़ा कम हुआ था, लेकिन बीजेपी को बड़ी जीत मिली थी। आपको बता दें कि दो उन्नीस सौ अंठानवे में कांग्रेस ने भी कांग्रेस ही जीती थी, लेकिन निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर यहां से पुष्पराज सिंह जीते थे। कांग्रेस के सिंबल न मिलने के कारण उन्हें निर्दलीय होना पड़ा था। इसके अलावा अगर सिरमौर विधानसभा की बात करें तो उन्नीस सौ अंठानवे के बाद कांग्रेस यहां नहीं जीती। तब कांग्रेस के राजमणि पटेल चुनाव जीते थे। 2003 में राम लखन शर्मा मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी से यहां चुनाव जीत कर आए थे। 2008 में विधानसभा पुनर्गठन होने के बाद सिरमौर और सिमरिया विधानसभा, जो अब सिमरिया नाम से जानी जाती थी, तब वो एक थी। दो विधानसभा सीट बनकर एक नई सीट बनती थी और तब अलग होकर सिमरिया एक अलग विधानसभा बनी। इस चुनाव में 2008 में बसपा के राजकुमार उर्मलिया ने कांग्रेस के धुरंधर नेता माने जाने विंध्य, विंध्य के माने जाने वाले श्रीनिवास तिवारी को पराजित किया था। उसके बाद भाजपा लगातार यहां से जीत हासिल कर रही है और यहां से दिव्यराज सिंह चुनाव जीतते आ रहे हैं। इससे अलग होकर बनी सिमरिया विधानसभा जब 2008 में अस्तित्व में आई, उसके बाद बीजेपी यहां लगातार चुनाव जीतती आ रही है। बीजेपी से अभय मिश्रा यहां से पहले विधायक बने। इसके बाद बीजेपी से ही नीलम मिश्रा 2013 में विधानसभा पहुंची थी, सिमरिया विधानसभा से जीतकर। जीत का अंतर जो था वो 5000 और 6000 रहा, लेकिन 2018 के चुनाव परिणाम जब आए तो यहाँ से भारतीय जनता पार्टी ने केपी त्रिपाठी को मैदान पर उतारा था और बीजेपी ने इस पे बड़ी जीत हासिल की। लगभग 7000 वोटों से अधिक वोटों से भारतीय जनता पार्टी के केपी त्रिपाठी यहाँ से विधायक चुने गए। कांग्रेस पार्टी के, के दूसरी बार चुनावी मैदान पर उतरे त्रियुगी नारायण शुक्ला को हार का सामना करना पड़ा था।
भाजपा को यहाँ पर लगभग 35 प्रतिशत वोट मिले थे। तो कांग्रेस के लिए सिमरिया विधानसभा की सीट भी कठिन मानी जा रही है, जहां अब तक कांग्रेस को एक भी बार जीत नहीं मिली है। इसके बाद अगर बात करें त्योंथर विधानसभा की, तो कांग्रेस 1990 में इस विधानसभा 1990 के बाद यह विधानसभा नहीं जीत पाई है। उन्नीस सौ तिरानवे में जनता दल से रामलखन सिंह पटेल चुनाव जीते। उन्नीस सौ अंठानवे में कांग्रेस से भाजपा में आए रमाकांत तिवारी यहां से चुनाव जीत कर आए। 2003 में भाजपा से रमाकांत तिवारी पुनः चुनाव जीते, जबकि 2008 की अगर बात करें तो यहाँ पर बसपा ने बाजी मारी थी। राम गरीब बनवासी यहाँ से चुनाव जीत कर आए और 2013 में पुनः रमाकांत तिवारी भाजपा से चुनाव जीते। 2018 के परिणामों में बीजेपी ने यहाँ फिर जीत हासिल की और श्यामलाल द्विवेदी यहाँ से विधायक बने। यानी लगातार लंबे समय से बीजेपी यहाँ जीत रही है। कांग्रेस ने जो छाछठ सीटों का विशेष प्लान बनाया है उसमें त्योंथर विधानसभा को भी शामिल किया गया है और पूर्व मुख्यमंत्री कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता माने जाने वाले दिग्विजय सिंह इस सीट का दौरा कर चुके हैं। उन्होंने अपने भाषण में इशारों ही इशारों पर सिद्धार्थ तिवारी को प्रत्याशी बनाए जाने के संकेत भी दिए थे। अब इसके अलावा अगर बात करें मनगवा विधानसभा की, तो उन्नीस सौ अंठानवे में विधानसभा चुनाव में मनगवा विधानसभा क्षेत्र से पूर्व विधानसभा अध्यक्ष विंध्य के कद्दावर नेता माने जाने वाले श्रीनिवास तिवारी यहां से चुनाव जीते थे। इसके बाद कांग्रेस मनगवा नहीं जीत पाई। 2003 में भाजपा से गिरीश गौतम यहां से चुनाव जीत कर आए और 2018 में यह विधानसभा आरक्षित हो गई और इसके बाद भाजपा की यहां से पन्नाबाई प्रजापति 2013 में शीला त्यागी यहां से विधायक बनी और 2018 के परिणाम में पुनः पंचूलाल प्रजापति यहां से विधायक चुने गए। इसके बाद अगर बात करें देवतलाब विधानसभा की, तो देवतलाब विधानसभा में कांग्रेस को 1985 के बाद जीत का मुंह देखने को नहीं मिला है। वहीं नब्बे और तिरानवे के चुनाव में जयकरण साकेत बसपा से, उन्नीस सौ अंठानवे और 2003 में पंचूलाल प्रजापति भाजपा के से यहाँ से चुनाव जीत कर आए। इसके बाद 2008 के बाद लगातार यहाँ से गिरीश गौतम चुनाव जीत रहे हैं। 2020 में जब बीजेपी ने पुनः सरकार बनाई तो गिरीश गौतम को Madhya Pradesh का विधानसभा अध्यक्ष भी बनाया गया। इसके अलावा दो विधानसभा की सीटें ऐसी हैं जहां कांग्रेस के जनप्रतिनिधि चुने जा चुके हैं। उनमें से एक है मऊगंज विधानसभा, जहां से 2013 में सुखेंद्र सिंह बन्ना यहां से विधायक चुने गए थे। यानी कांग्रेस 2013 में वहां पर जीत हासिल की थी और लेकिन 2018 के चुनाव में एक बार फिर कांग्रेस को वहां पे हार का सामना करना पड़ा और प्रदीप पटेल यहां से विधायक चुने गए।
इसके अलावा बात करें अगर गुढ़ विधानसभा की तो 2013 में सुंदरलाल तिवारी यहां से विधायक चुने गए थे, लेकिन 2018 के परिणामों में बीजेपी ने यहां पुनः जीत हासिल की और बीजेपी के नागेंद्र सिंह यहां से विधायक चुने गए। यानी साफ तौर पर रीवा जिले की आठ विधानसभाओं में कांग्रेस पार्टी की स्थिति चार से छः विधानसभाओं में लंबे समय से अच्छी नहीं रही है, यानी लगातार कांग्रेस पार्टी यहां से चुनाव हारती आ रही है। इसलिए कांग्रेस पार्टी ने विशेष फोकस किया है रीवा की इन सीटों पर जहां पर लंबे समय से वह चुनाव हार रही है। विधानसभा के परिणाम क्या होंगे लेकिन आने वाले समय में ये देखना होगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी लगातार उन सीटों पर अब फोकस कर रही है जहां से वह लंबे समय से चुनाव हार रही है।
A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.